नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका आपके अपनी यूट्यूब चैनल में और दोस्तों आजकी इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ अद्रक के फायदों के बारे में फ्रेंस वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब कर लीजे और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक जरू करें अब बढ़ते हैं वीडियो सावित होता है इतना ही नहीं अद्रक शरी रोग पती रोधक शमता को बढ़ाने का काम करता है इसके सेवन से पेट के दर्द से छुठकारा मिलता है मित्ली की दिक्कत दूर होती है और वजन कम होने में मदद मिलती है लेकिन इसका सही तरह से सेवन किया जाना बहुत जादा अद्रक को यह तो कहीं तरह से खान पान का हिस्सा बनाया जा सकता है लेकिन इसके सेवन का सबसे अच्छा तरीका है कि इसका पानी बना कर पिया जाए अद्रक का पानी बनाने के लिए इसके छोटी छोटी टुकडों में काट ले अब एक गिलास पानी में अद्रक डाल कर पक का रस और शहद भी डाल सकते हैं लेकिन इस बात का ध्यान रखे कि आप खाली पेट ज़रुत से ज़्यादा अद्रक की चाय का इस्तमाल ना करें चलिए हम मैं आपको बताती हूँ कि अद्रक की चाय की क्या क्या पाहिदे होते हैं बड़े हुए कॉलेस्टरोल को कम करने में अद्रक की चाय का कमाल का असर दिखाती है अद्रक की चाय पीने पर यहां LDL यानी बुरे कॉलेस्टरोल को कम करने में असर दिखाता है इससे हाट हेल्थ भी अच्छा होता है इसके अलावा जोडों के दर्द को दूर करने में भी अद्रक की चाय बहुत ज़्यादा लाब भी यह चाई पिया जा सकता है इससे खराब पाचन सही हो जाता है सुबह की समय मौनिंग सिकनेज से रात पाने के लिए अद्रक की चाई का सेवन करके देखे इस चाई से मौनिंग सिकनेज दूर होती है इसके अलावा उल्टी आने लगे या फिर जी मिस चलने लगे तो अद्रक की चाई पिले उल्टी आने से रुछ जाती है तो देखा दोंस्ते औहों है अपने यह थे अद्रक की चाई पिने के फाइदे उमेद करती हूँ आब को वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले Thank you friends मिलते हैं अब अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई